इस वीडियो के अंदर हम लोग बात करने वाले हैं effective road map of Spring Boot. मतलब वो सारे कौन से टॉपिक्स हो सकते हैं जिनको हम पढ़ें और सीखें जिससे हम मास्टर बन जाएं Spring Boot के अंदर। अब यार देखो, Spring Boot एक बैकएंड टेक्नोलॉजी है, that means Spring Boot को यूज़ करके हम एक बैकएंड का काम करते हैं। Spring Boot को बहुत सारी बड़ी बड़ी कंपनियां बैकएंड के लिए यूज़ करती हैं, स्केलेबल एप्लीकेशंस बनाने के लिए यूज़ करती हैं, जैसे नेटफ्लिक्स वगैरह आप देखते हो, मोस्टली ज़्यादातर Spring Boot यूज़ होता है। अब देखो, Spring Boot में बहुत सारी चीज़ें हैं, मतलब काफ़ी चीज़ें हैं, काफ़ी कॉम्प्लेक्स चीज़ें हैं, बट एक आसान सा तरीका, आसान से टॉपिक्स कौन से हो सकते हैं स्टार्टिंग से लेकर एंड तक, वो हम इस वीडियो के अंदर कवर अप करने वाले हैं। Prerequisite and topics step by step सब चीज़ मैं आपको बताऊंगा। चलिए मैं वीडियो को स्टार्ट करते हैं और आपको इफेक्टिव roadmap मैं आपको बताता हूँ। ये वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है अगर आप Spring Boot सीखने वाले हो। चलो भाई, आपको क्या करना है, बस चैनल को सब्सक्राइब करना है ऐसे वीडियोस के लिए और हमें सपोर्ट करना है। आप कहाँ से हो अपना नाम कमेंट सेक्शन में लिख दीजिए। चलते भाई, आपको बहुत सारी चीज़ें मैं आपको बताऊंगा इंपॉर्टेंट, मैं प्रोजेक्ट्स भी आप कौन कौन से कवर करिए ये चीज़ भी इस वीडियो के अंदर बताऊंगा। अगर आप कहोगे तो डिटेल प्रोजेक्ट से रिलेटेड डिटेल वीडियो मैं आपको आपके लिए अलग से लाऊंगा, बट एक Introduction प्रोजेक्ट्स का भी मैं इस वीडियो के अंदर दे दूंगा। चलो यार आगे बढ़ते हैं। एक चीज़ मैं आपको बता दूं कि यहाँ पे डायरेक्टली आपको Spring Boot नहीं सीखना है। Spring Boot के लिए कुछ रिक्वायरमेंट है, कुछ Prerequisite है, उसको पहले सीखना है एंड उसको अच्छे से सीखना है। मतलब वो चीज़ें आपको आएंगी तभी आप Spring Boot अच्छे से समझ पाओगे। क्या Prerequisite है ये बात हम लोग पहले समझ लेते हैं, अपने दिमाग में बैठा लेते हैं। सबसे पहले Spring Boot की Prerequisite है जावा फंडामेंटल्स या जावा की बेसिक चीज़ें। आपको एक चीज़ पता होगी कि Spring Boot एक्चुअली जावा का फ्रेमवर्क है, तो अगर आपको जावा की फंडामेंटल, जावा का फंडामेंटल ही नहीं आएगा तो आप Spring Boot नहीं सीख पाओगे। तो अगर आपको लगता है कि मैं, मतलब आप अगर कमज़ोर हो, जावा फंडामेंटल्स आपको नहीं आती है, अगर आप उसमें वीक हो तो आपको Spring Boot की तरफ नहीं बढ़ना चाहिए, क्योंकि यार Spring Boot की तरफ अगर डायरेक्ट बढ़ जाओगे और आपको जावा फंडामेंटल्स नहीं क्लियर होंगे तो आपको दिक्कत होने वाली है। वहाँ पे आपको काफ़ी समय लगेगा, बहुत सारी चीज़ें आपको नहीं समझ में आएंगी, फिर आप इरिटेट हो जाओगे और आप बीच में छोड़ दोगे और आपको ऐसा लगेगा कि भाई Spring Boot as a framework खुद में बहुत ज़्यादा कॉम्प्लेक्स है, बट एकदम कॉम्प्लेक्स नहीं है अगर आपको फंडामेंटल्स आएंगे। क्या क्या टॉपिक्स हैं जावा फंडामेंटल्स में जो सबसे ज़्यादा स्ट्रांग होने चाहिए आपके? जावा फंडामेंटल में जावा के बेसिक्स आपको अच्छे से आने चाहिए। बेसिक्स मतलब data types, variables, type casting and non primitive data types. उसके बाद ऊप्स, ऑब्वियसली बात है ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड बहुत ज़्यादा स्ट्रांग होना चाहिए आपका। कैसे आप क्लासेस बनाते हो, ऑब्जेक्ट्स कैसे बनाते हो उन क्लासेस का, कंस्ट्रक्टर क्या होता है, this keyword, super keyword, overloading, overriding, polymorphism, ये सब चीज़ें बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। Then strings को कैसे हैंडल करते हो, क्योंकि स्ट्रिंग अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, बहुत ज़्यादा जगह पे आपको स्ट्रिंग देखने को मिलेगा एंड बहुत ज़्यादा यूज़ होने वाला है, कह सकते हो नॉन प्रिमिटिव डेटा टाइप है, तो आपको आना चाहिए भाई स्ट्रिंग को कैसे हैंडल करते हो, string class, string buffer class, string builder class, ये सब चीज़ आपको पता होनी चाहिए भाई। कुछ कॉमन बेसिक मेथड्स आपको पता होने चाहिए जो स्ट्रिंग के ऊपर आप ऑपरेशन परफॉर्म करते हो। अब ऐसा भी नहीं कि आप स्ट्रिंग रट लो क्या होता है, कुछ मेथड रट लो आपका काम हो जाएगा, बिल्कुल काम आपका नहीं होने वाला है। क्यों? क्योंकि जब तक आप खुद से प्रोग्रामिंग नहीं करोगे, स्ट्रिंग को हैंडल करना नहीं सीखोगे, अलग अलग तरीके के प्रॉब्लम्स नहीं सॉल्व करोगे, तब तक नहीं आएगा। तो आपको बेसिक फंडामेंटल आना चाहिए।
उसके बाद कलेक्शन फ्रेमवर्क एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है। आप किसी भी पर्सपेक्टिव से देख लीजिए, collection framework is one of the most important topic. अगर आप इंटरव्यू देने जा रहे हो तो वहाँ भी कलेक्शन फ्रेमवर्क से क्वेश्चन होंगे होंगे। अगर आप कोई प्रोजेक्ट बना रहे हो वहाँ भी आपको set, list, sorted set, hash map, बहुत सारी ये यूज़ करने की जरूरत पड़ेगी, तो वहाँ भी आपको ज़रूरत पड़ेगी। अब एक यूज़ केसेस देख लेते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल आपको एक लिस्ट बनानी है जिसके अंदर यूजर्स रखने हैं और उन यूजर्स को सॉर्ट करना है बेस्ड ऑन देयर एज। अब आपको कंपैरेटर और कंपेरेबल भी समझ में आना चाहिए। तो मेरे अकॉर्डिंग कलेक्शन फ्रेमवर्क एक सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है। अगर मुझे रेट करना हो कि सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, important to less important topics, तो मैं कलेक्शन फ्रेमवर्क को सबसे ऊपर रखूंगा, किसी भी पर्सपेक्टिव से आप देखिए, ठीक है। एक और इंपॉर्टेंट टॉपिक है जावा 8 फीचर्स। ये जावा 8 फीचर्स बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ऑब्वियस बात है सारे इंपॉर्टेंट है, बट 8 फीचर्स उसमें से, क्योंकि जावा 8 जो था वो कह सकते हो काफ़ी तगड़ा वाला वर्जन था जावा का, एंड उसके अंदर बहुत सारी चीज़ें ऐसी डाली गई जो सबसे ज़्यादा यूज़ होती हैं आजकल इंडस्ट्री में, जैसे लैम्डा। आजकल देखोगे तो लैम्डा कहीं भी आपको दिख जाएगा, और अगर आप Spring Boot सीखोगे, सीखोगे तो बहुत ज़्यादा लैम्डा आपको दिखने वाला है, बहुत ज़्यादा लैम्डा, लैम्डा एक्सप्रेशन हर जगह देखने, देखने को मिलेंगे। लैम्डा पास करना होगा, लैम्डा बनाना होगा, इंप्लीमेंटेशंस जो है वो लैम्डा के रूप में देनी होंगी। अब एक एग्जांपल ही देख लो, जैसे फॉर एग्जांपल हम लोग पहले क्या करते थे, स्प्रिंग सिक्योरिटी की कॉन्फ़िगरेशंस करते थे, उसमें नॉर्मल मेथड्स ओवरराइड करते थे, ओवरराइड करके अपनी इंप्लीमेंटेशन दे देते थे। बट अब क्या है, हम बीन बनाते हैं और उसके अंदर मेथड सॉल्व करते हैं और मेथड के अंदर लैम्डा पास करना होता है। तो ये सिंपल एक छोटा सा एग्जांपल मैंने दिया कि लैम्डा कहाँ पे यूज होता है रियल टाइम में, लेकिन आपको बहुत जगह लैम्डा देखने को मिलेगा। अब जो पुराने कोड्स होते थे उनमें जो लिस्ट का ट्रैवर्सल होता था उसमें आप normal for each loop use करते थे, बट अब जो कोड लिखे जाते हैं या जो लेटेस्ट कोड लिखे जाते हैं उसमें लैम्डाज यूज होते हैं, स्ट्रीम्स यूज होती हैं, जो कि जावा 8 के फीचर्स थे। तो ये बेसिक है। अगर आपको बेसिक नहीं आता गाइस तो मैं आपको बता दूं कि हम लोग ये कोर्स लॉन्च कर रहे हैं fundamental Java with logic building. उस कोर्स को जाके आप रजिस्टर कर सकते हो और उसके अंदर हम लोग पूरा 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 मैंने आपको समझा रखा है, जावा के सारे कॉन्सेप्ट सिखा रखे हैं, प्रोजेक्ट सिखा रखा है, लॉजिक बिल्डिंग के 150 से 200 क्वेश्चंस मैंने करा रखे हैं एंड इंटरव्यू प्रिपरेशंस के क्वेश्चंस भी डाल रखे हैं, नोट्स भी डाल रखे हैं। तो उस कोर्स को आप चेकआउट कर सकते हो, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। एक बार मैं आपको दिखा देता हूँ, एक बार मैं आपको यहाँ पे चेकआउट करा देता हूँ जिससे आपको थोड़ा सा समझ में आ जाए। सो लेट्स सी। तो गाइज ये हमारा कोर्स है, इस कोर्स को जा करके आप देख सकते हो एंड इसका पूरा सिलेबस आप पहले देख लीजिए, कंटेंट जो हमने कवर अप किया है। एक बार कंटेंट अगर आपको समझ में आता है तो इस कोर्स को आप बाय कर सकते हो। अगर आपको डिस्काउंट कूपन चाहिए तो आप L C W three hundred use कर सकते हो, इस पर आपको डिस्काउंट मिल जाएगा। लेकिन अगर आपको और डिस्काउंट चाहिए तो आप कॉन्टैक्ट कर सकते हो, हमको ईमेल भेज सकते हो Learn Code With Durgesh at the rate Gmail dot com पे एंड आपको और भी डिस्काउंट मिल जाएगा। लेकिन इसके अंदर बहुत सारे इंपॉर्टेंट फंडामेंटल कॉन्सेप्ट हम लोगों ने कवर किए हैं। जावा बेसिक्स प्रोग्रामिंग सबसे इंपॉर्टेंट आप देख सकते देख लो, ये तीसरा जो सेक्शन है इसके अंदर हमने आपको क्वेश्चंस करा रखे हैं एंड मैंने आपको लॉजिक बनाना भी सिखाया है इसके अंदर। तो ये आप अगर कोर्स ऑप्ट करते हो तो आपको लॉजिक बनाना भी आ जाएगा। उसके बाद ऊप्स तो कवर ही कर रखा है, Java packages, string handling, exception handling, collection framework and project से रिलेटेड तमाम बहुत सारे टॉपिक्स हमने कवर कर रखे हैं। बस अगर आप ये कोर्स अच्छे से कर लेते हो तो आपको जावा फंडामेंटल लॉजिक बिल्डिंग में कोई दिक्कत नहीं आने वाली है और आप मास्टर हो जाओगे।
अब आते हैं और आगे बढ़ते हैं अपने। अब अगर आपको जावा फंडामेंटल्स आती है और आप स्ट्रांग हो चुके हो जावा फंडामेंटल्स के, तो अब जावा का प्रोग्राम कैसे डेटाबेस के साथ कनेक्ट करता है ये आपको पता होना चाहिए, क्योंकि जब रियल टाइम एप्लीकेशन बनाते हो तो वहां पे आपको ऐसे एप्लीकेशंस बनाने होते हैं जिसके अंदर जो डेटा होता है वो एक्चुअली आपको रखना होता है डेटाबेस के अंदर, परमानेंट परसिस्टेंट करना होता है डेटा डेटाबेस को। That means आपका जो डेटा है वो डेटाबेस के अंदर परमानेंट रखना होता है। अब क्योंकि डेटा प्रोसेस आपका जावा प्रोग्राम कर रहा है तो डेटा को रखने के लिए जावा प्रोग्राम को जरूरत होगी डेटाबेस से कनेक्ट करने की, तो आपको कनेक्टिविटी आनी चाहिए। और ये काम करने के लिए हम लोग यूज करते हैं जावा डेटाबेस कनेक्टिविटी। तो आपको जावा डेटाबेस कनेक्टिविटी कनेक्टिविटी के बारे में आपको बहुत अच्छे से डीप में नॉलेज होनी चाहिए, कैसे हम कनेक्शन बनाते हैं, कैसे हम क्वेरीज को एग्जीक्यूट कर सकते हैं, कैसे हम प्रिपेयर्ड या कह सकते हैं प्रिपेयर्ड स्टेटमेंट यूज कर सकते हैं पैरामीटराइज क्वेरी के लिए, कैसे हम यहाँ पे stored procedure and functions call कर सकते हैं, ये ये सब चीज़ आपको पता होनी चाहिए। और आपको बेसिक डेटाबेस भी पता होना चाहिए कि हम डेटाबेस कैसे क्रिएट करते हैं, टेबल्स कैसे क्रिएट करते हैं। अगर आपको नॉलेज होगी तभी भाई आप कर पाओगे, तो आप पीछे मत हटिए। आपको क्या करना है, आपको जो जो चीज़ें समझ में आती जा रही हैं वो चीज़ आप सीखते जाइए। तो JDBC is one of the most important for the database interaction. Database के साथ इंटरेक्शन करने के लिए जेडीबीसी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट, अगर हम एडवांस टेक्नोलॉजीज की बात करें तो आपको फिल्टर्स एंड सर्वलेट्स के बारे में नॉलेज होनी चाहिए। भले ही आपको बेसिक पता है कि फिल्टर्स क्या होते हैं, सर्वलेट क्या होते हैं, फिल्टर्स को कैसे बनाते हैं, सर्वलेट को कैसे बनाते हैं। कोई भी रिक्वेस्ट है, अगर हमें सर्वर पे कोई भी ऐसा प्रोग्राम है जावा का जो हमें सर्वर पे चलाना है तो हमें फिल्टर्स की आवश्यकता होगी। वहाँ पे फिल्टर्स नहीं, सर्वलेट की आवश्यकता होगी। जो रिक्वेस्ट आ रही है उन रिक्वेस्ट को इंटरसेप्ट करने के लिए फिल्टर्स की आवश्यकता होती है। That means अगर हम चाहते हैं कि कोई प्रोग्राम हमारा सर्वर पे चले तो हम नॉर्मल जावा प्रोग्राम नहीं बनाएंगे, हम सर्वलेट बनाएंगे और सर्वलेट को सर्वर पे डाल देंगे। लेकिन अगर हम चाहते हैं कि रिक्वेस्ट आ रही है, सर्वलेट चल रहा है, लेकिन उस रिक्वेस्ट को बीच में ही कोई ऐसा बंदा हो जो इंटरसेप्ट कर ले और काम कर दे, तो हमें फिल्टर्स की आवश्यकता होगी। अब ये टॉपिक सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि जब आप Spring Boot एमवीसी या स्प्रिंग एमवीसी सीखोगे वहां पे, तो सारा काम स्प्रिंग सर्वलेट ही करता है, सारा काम सर्वलेट ही करता है, सब चीज़ सर्वलेट करता है। Then servlet request को स्प्रिंग को देता है। That means सारा काम करने के लिए सर्वलेट ही है वहां पे। Basic fundamental technology Spring MVC की सर्वलेट ही है। इंटरसेप्टर बहुत ज़्यादा यूज होते हैं। आप सिक्योरिटी पढ़ोगे तो इंटरसेप्टर ही सीखोगे। इंटरसेप्टर बेसिकली बैकएंड में हम लोग बनाते हैं फिल्टर्स की हेल्प से, तो वहाँ पे फिल्टर्स ही बहुत ज़्यादा यूज होंगे। तो अगर आप खुद सोचो यार, अगर आपको फिल्टर्स ही नहीं समझ में आएगा क्या होता है, कैसे बनाते हैं, तो आप सिक्योरिटी कैसे सीख पाओगे? वहाँ पे फिर आपको कंफ्यूजन होगी कि एक्चुअली ये फिल्टर्स क्या होते हैं, रिक्वेस्ट को कैसे इंटरसेप्ट किया जा रहा है, ये सब समझ नहीं आएगा। तो एटलीस्ट आपको बेसिक पता होना चाहिए कि फिल्टर्स क्या होते हैं, फिल्टर्स को कैसे बनाते हैं, सर्वलेट क्या होते हैं, सर्वलेट को कैसे बनाते हैं, और आपको एक दो छोटे छोटे प्रोग्राम्स समझ में आनी चाहिए, कर, कर लेनी चाहिए फिल्टर्स के और सर्वलेट के। तो ये बेसिक फंडामेंटल है। मैं तो रिकमेंड करूंगा गाइस कि आपको यहाँ पे एक मिनिमम प्रोजेक्ट भी बना लेना चाहिए कोर जावा को यूज़ करके, चाहे आप जे डब्ल्यू स्विंग यूज़ करके बना लीजिए, जिसमें आपको एक आइडिया हो जाएगा कि हाँ भाई प्रोजेक्ट्स कैसे बनते हैं, डेटा डेटाबेस में रखा जाता है, डेटाबेस से निकाल के आपको दिखाया जाता है स्क्रीन पे, दिखाने की टेक्नोलॉजी अलग है, सेव करने की टेक्नोलॉजी अलग है, अलग है, प्रोसेस करने की टेक्नोलॉजी अलग है, तो आपको एक लेयर्ड आर्किटेक्चर समझ में आएगा। लेकिन अगर आप सर्वलेट पे छोटा सा प्रोजेक्ट बना लोगे, सर्वलेट फिल्टर्स का यूज़ करके, कोई व्यू टेक्नोलॉजी, चाहे आप जेएसपी यूज़ कर लो, चाहे आप कोई दूसरी व्यू टेक्नोलॉजी यूज़ कर लो, तो उसका एडवांटेज बहुत ज़्यादा होगा अगर आप Spring Boot आगे चल सीखोगे तो। तो एक मिनिमम बेसिक प्रोजेक्ट बना लो, छोटा ही बना लो, आप चाहे टू डू एप्लीकेशन बना लो, चाहे आप मिनी बैंकिंग एप्लीकेशन बना लो, चाहे आप बुक स्टोर बना लो, कोई भी बना लो, बट एक छोटा प्रोजेक्ट बना लो इफेक्टिव लर्निंग के लिए, जिससे आप और अच्छे से सीख पाओगे। इतना तो भाई अभी तक हम बात कर रहे थे सिर्फ Prerequisite की, अभी हमने ये बात ये बात किया ही नहीं कि आप आगे क्या सीखो, Spring Boot में क्या सीखो। लेकिन अब मैं बात करने वाला हूँ कि एक्चुअली आप Spring Boot में क्या सीखो, समझिए। अब मैं आपको इतना अगर आपको आता है तो आपको स्टार्ट कर देना चाहिए Spring Boot. सबसे पहले आपको सीखना चाहिए व्हाट इज स्प्रिंग फ्रेमवर्क. यहाँ पे आप देखोगे तो यहाँ पे Spring Boot मैंने नहीं बताया कि व्हाट इज Spring Boot, मैंने आपको बताया कि आपको ये देखना चाहिए स्प्रिंग फ्रेमवर्क क्या होता है, क्योंकि जो Spring Boot फ्रेमवर्क है वो स्प्रिंग पे ही काम करता है। तो आपको ये समझ में आना चाहिए स्प्रिंग क्या है एक्चुअली एंड स्प्रिंग किस प्रॉब्लम को सॉल्व करता है, ये चीज़ आपको समझ में आनी चाहिए। एटलीस्ट स्प्रिंग क्या है ये पता होना चाहिए भाई। कोई जानवर दिख रहा है सामने तो सामने जानवर कौन सा है सबसे पहले ये पता होना चाहिए, उसके बाद आप आगे आगे बढ़ोगे, अदरवाइज दिक्कत हो जाएगी। तो आपको स्प्रिंग क्या है, then difference between Spring and Spring Boot, दोनों के बीच में एकदम डिट्टो कह सकते हो क्लियर कॉन्सेप्ट होने चाहिए। ऐसा ना हो कि कंफ्यूजन में आप जी रहे हो, मतलब आप ये समझ ही नहीं रहे हो कि Spring Boot क्या है, स्प्रिंग क्या है, आप कॉन्सेप्ट लगाए जा रहे हो, काम किए जा रहे हो, बिल्कुल नहीं। आपको कॉन्सेप्ट समझ में आना चाहिए स्प्रिंग की फ्रेमवर्क क्या है, Spring Boot क्या है। स्प्रिंग कोर के कॉन्सेप्ट जैसे फॉर एग्जांपल डिपेंडेंसी इंजेक्शन, या इंजेक्ट कैसे करते हैं हम डिपेंडेंसीज को, इन्वर्जन ऑफ कंट्रोल क्या होता है, स्प्रिंग कंटेनर क्या होता है, एंड स्प्रिंग कंटेनर के, के अंदर जितने बीन्स बनती हैं उनको कैसे गेट कर सकते हैं, कॉन्फ़िगरेशंस कितने तरीके के होते हैं, जैसे फॉर एग्जांपल हम एक्सएमएल बेस्ड कॉन्फ़िगरेशन करते हैं। अब वो अलग बात है आप एक्सएमएल ना सीखो, बट आपको पता होना चाहिए कि हाँ भाई एक तरीका होता था एक्सएमएल बेस्ड कॉन्फ़िगरेशन जहाँ हम हम लोग एक्सएमएल बेस्ड कॉन्फ़िगरेशन करते थे। स्प्रिंग बीन्स क्या होती है, स्प्रिंग बीन लाइफ साइकिल क्या होती है, ये सारे बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट्स हैं। ट्रस्ट मी, अगर आपने ये नहीं सीखे तो Spring Boot समझने में बहुत ज़्यादा दिक्कत होगी। इसीलिए मैंने डिटेल में ये रोड मैप बना रखा है कि आपको ये टॉपिक्स तो मस्ट है, आने ही आने चाहिए, उसके बाद एक्स्ट्रा आप कुछ भी सीख लो। तो आपको स्प्रिंग कोर के ये सारे कॉन्सेप्ट समझ में आने चाहिए जैसे मैंने आपको बताया। उसके बाद आप अबाउट Spring Boot फ्रेमवर्क देख सकते हो कि एक्चुअली Spring Boot फ्रेमवर्क क्या है। जो काम हम लोग Spring Boot से या जो काम हम लोग स्प्रिंग फ्रेमवर्क से थोड़ा सा कॉम्प्लेक्सिटी के साथ करते थे, वो अब हम लोग Spring Boot के साथ कितने आसानी से कर सकते हैं। स्टार्टर डिपेंडेंसीज क्या होती हैं एंड स्टार्टर डिपेंडेंसीज कैसे वर्क करती हैं और स्टार्टर डिपेंडेंसीज हमारी प्रॉब्लम कैसे सॉल्व करती हैं। यार प्रॉब्लम्स बहुत सारी होती थी जब आप स्प्रिंग फ्रेमवर्क यूज़ करते थे। वो ओल्ड कहानी वंस अपॉन अ टाइम होता था ना, वंस अपॉन अ टाइम बहुत पहले समय की बात है जब हम लोग को बहुत दिक्कत होती थी स्प्रिंग के प्रोजेक्ट्स बनाने के लिए। हमें अगर एक रेस्ट एपीआई भी लिखना है तो हमें बहुत सारे एक दो दिन तक सिर्फ कॉन्फ़िगरेशन से लिखनी पड़ती थी, डिपेंडेंसीज ही मैनेज करनी पड़ती थी। वो सारे प्रॉब्लम सॉल्व करके Spring Boot ने हमें प्रोडक्शन रेडी एप्लीकेशन दे दिया कि भाई आप प्रोजेक्ट बनाओ और हम सारा कॉन्फ़िगरेशन करके दे देंगे, आपको सिर्फ बिजनेस लॉजिक पे ध्यान देना है। ऐसा काम हमारी Spring Boot स्टार्टर डिपेंडेंसीज करती हैं। ओके, इतना अगर आपने सीख लिया देन आप आ जाओ क्योंकि अब आपको Spring Boot Spring कोर के बारे में नॉलेज होगी पिछले स्लाइड से। अब आप डेटा एक्सेस लेयर्स पढ़ सकते हो कि एक्चुअली हम लोग Spring Boot एप्लीकेशन से और डेटाबेस लेयर या डेटाबेस से कैसे कनेक्टिविटी कर सकते हैं, बीच में कौन से लेयर है। तो इसके लिए Spring Boot में देखो नॉर्मल आप जेडीबीसी यूज करते थे, बट जेडीबीसी एक कह सकते हो काफ़ी नीचे वाली लेवल की टेक्नोलॉजी है। अब हमें और आसानी से काम करना है, तो हमें एब्स्ट्रैक्शन लेयर प्रोवाइड करने के लिए हमारे पास स्प्रिंग डेटा जेडीबीसी है, जो हमारे पुराने जेडीबीसी को यूज़ करके लेकिन अब हमें और आसानी से काम कराने में हमारी हेल्प करेगी। उसके बाद हमारे पास स्प्रिंग डेटा जेपीए है जो एक्चुअली ओआरएम को यूज़ करता है, ऑब्जेक्ट रिलेशनल मैपिंग को। इसके अंदर आपको डेटाबेस क्वेरीज भी नहीं लिखनी पड़ती है, ये सारा काम खुद से कर देता है। अपनी क्लास को अपने टेबल से मैप कर दो, उसके बाद जेपीए से बोलते जाओ, यह काम करता जाएगा, तो आपको कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन जब आप सीखो तो उस समय आपको कॉम्प्लेक्स क्रड ऑपरेशन सीखना चाहिए। कॉम्प्लेक्स क्रड ऑपरेशन का मतलब सिर्फ आप क्रिएट मत कर लीजिए, गेट मत कर लीजिए। आप सपोज आपने गेट बाय आईडी कर लिया तो आपको गेट बाय ईमेल भी करना आना चाहिए। वहाँ पे थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स क्रड ऑपरेशन करिए, इसलिए मैंने ये मेंशन कर रखा है कॉम्प्लेक्स क्रड ऑपरेशंस। जेपीए रिपोजिटरीज क्या होती हैं, जो लेयर्ड आर्किटेक्चर उसको सीखिए कि भैया हम बिजनेस लॉजिक के लिए सर्विस बनाएंगे, देन रिपोजिटरीज बनाएंगे या डाउ लेयर बनाएंगे, and then service layer use कर रहे हो डाउ लेयर को। कस्टम फाइंडर मेथड्स कैसे बनाते हैं, कस्टम क्वेरी मेथड्स बना कैसे बना सकते हैं, क्वेरीज को कैसे ज्वाइन कर सकते हैं, नेटिव क्वेरीज क्या होती हैं और जेपीक्यूएल क्या है, एचक्यूएल क्या है, इस इन सब के बारे में आपको समझ में आना चाहिए। दैट मीन्स सिंपल सी बात है, इस पूरे मॉड्यूल को सीखने का सिंपल मतलब है क्या कि आपको समझ में आना चाहिए कि हाँ हम डेटा रख रहे हैं डेटाबेस में और डेटा निकाल रहे हैं, तो किसी तरीके से डेटा आपको रखना हो, किसी तरीके से डेटा निकालना हो, चाहे गेट करना हो, सिंगल गेट गेट करना हो, मल्टीपल गेट करना हो, सर्च करना हो, पेजिनेशन करना हो, शॉर्टिंग करनी हो, तो वो सब चीज़ आपको आना चाहिए। इसीलिए डेटा एक्सेस लेयर इंपॉर्टेंट है। और आजकल ज़्यादातर स्प्रिंग डेटा जेपीए यूज होता है, इसकी स्टार्टर डिपेंडेंसी लगाइए, कॉन्फ़िगरेशन करिए और आपका काम स्टार्ट। ठीक है, सो ये पूरा मॉड्यूल सीखने का सिंपल सा यही मतलब है जो मैंने भी आपको समझाया। अगर आपको डेटा एक्सेस लेयर आ गया समझ में, दैट मीन्स अब आप अपने Spring Boot से अपने डेटाबेस में डेटा को आसानी से ले जा सकते हो और वहां से आप निकाल सकते हो। अब जितना आसानी से मैं बोल रहा हूँ, थोड़ा कॉम्प्लेक्स होता है क्योंकि बहुत बार कॉम्प्लेक्स डेटा भी रखना होता है, कॉम्प्लेक्स डेटा भी निकालना होता है, अपडेट करना होता है, डिलीट करना होता है, तो ये सब चीज़ आपको आना चाहिए। नेक्स्ट, अब अगर आपने सीख लिया डेटा एक्सेस लेयर तो आप स्प्रिंग एमवीसी सीख सकते हो with the help of boot, Spring Boot MVC जिसको बोलते हैं, या स्प्रिंग एमवीसी सीख सकते हो। इसको हम स्प्रिंग से भी करते थे, बट स्प्रिंग से करने की कोई ज़रूरत नहीं है, डायरेक्टली आप स्प्रिंग एमवीसी से करिए या Spring Boot एमवीसी से करिए, क्योंकि कॉन्फ़िगरेशन अपने आप से हो जाएंगे, सिर्फ कॉन्फ़िगरेशन का अंतर है, बाकी कॉन्सेप्ट सेम है। स्प्रिंग एमवीसी वाला कॉन्सेप्ट है स्प्रिंग Spring Boot एमवीसी के अंदर। ठीक है, सो आप देखो सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए स्प्रिंग एमवीसी पैटर्न या एमवीसी पैटर्न क्या है। M for model, V V for view and C for control. Model view control pattern क्या है, क्योंकि इसी को आप पूरे एप्लीकेशन के अंदर यूज करोगे, अपने खुद का एप्लीकेशन बनाओगे या कोई टेस्टिंग के लिए, लर्निंग के लिए कोई भी एप्लीकेशन बनाओ तो बनाओगे तो एमवीसी पैटर्न यूज करोगे, तो ये तो पता होना चाहिए ना कि एमवीसी पैटर्न होता क्या है। नेक्स्ट, कैसे एमवीसी पैटर्न काम करता है या कैसे एमवीसी वर्क करता है, डिस्पैचर सर्वलेट्स का क्या रोल है, फिल्टर्स का क्या रोल होता है, ये सब चीज़ आपको पता होना चाहिए विद प्रॉपर डायग्राम कि हाँ भाई ये चीज़ यहाँ काम करती है, ये चीज़ यहाँ काम करती है। रिक्वेस्ट आती है तो सबसे पहले डिस्पैचर सर्वलेट्स को पकड़ता है, डिस्पैचर सर्वलेट हमारे स्प्रिंग के हैंडलर को भेजता है और वहाँ पे सारा काम होता है। मॉडल्स व्यू कंट्रोलर कहाँ कहाँ पे काम आते हैं।
हैंडलर मैपिंग्स मतलब कंट्रोलर्स कैसे बनाते हैं हम लोग with the help of at the rate controller annotation या फिर कोई और तरीका है जावा कॉन्फ़िगरेशन को यूज़ करके या एक्सएमएल कॉन्फ़िगरेशन को यूज़ करके, या अगर Spring Boot यूज़ कर रहे हो तो Spring Boot में डायरेक्टली हम कंट्रोलर यूज़ करके हम हैंडलर मेथड्स बना सकते हैं रिक्वेस्ट को हैंडल करने के लिए। Writing business logics, business logics कैसे लिखते हैं? अगर एक बार रिक्वेस्ट आ गई हमारे कंट्रोलर के अंदर तो कंट्रोलर कैसे उस रिक्वेस्ट को भेजेगा बिजनेस बिजनेस लॉजिक के पास, एंड बिजनेस लॉजिक ऐसे एग्जीक्यूट होगा। क्योंकि बहुत बार क्या होता है कि हमें बिजनेस लॉजिक को चलाने के लिए रिक्वेस्ट से डेटा निकालना पड़ता है, तो कंट्रोल कैसे रिक्वेस्ट से डेटा को निकालेगा, देन उस डेटा को बिजनेस लॉजिक तक भेजेगा, बिजनेस क्लास तक भेजेगा। बिजनेस क्लास को हम लोग सर्विस क्लास बोलते हैं, तो वहां तक कैसे डेटा गया एंड कैसे ऑपरेशन परफॉर्म हुआ। If service class needs the requirement, needs the data, needs to access the data, then कैसे वो डाओ एक्सेस लेयर को कॉन्टैक्ट करेगा एंड देन एक बार बिजनेस लेयर को डेटा मिल जाएगा, देन उसको कंट्रोल लेयर को वापस करेगा और फिर कंट्रोल लेयर रिस्पॉन्स वापस करेगा। तो ये सब आपको समझ में आना चाहिए कैसे हम बिजनेस लॉजिक्स को इंप्लीमेंट करते हैं अपने प्रोजेक्ट के अंदर। व्यू रिजॉल्वर्स को कैसे यूज करते हैं, कैसे कॉन्फ़िगर करते हैं, कैसे यूज करते हैं, कैसे हम थाइमलीफ यूज कर सकते हैं, कैसे हम जेएसपी यूज कर सकते हैं, व्यू रिजॉल्वर्स क्या होते हैं, इनके अंदर कैसे डायनामिक डेटा आता है। कुछ प्रोजेक्ट्स, एक दो प्रोजेक्ट्स आपको बेसिक प्रोजेक्ट्स बनाने चाहिए नॉर्मल व्यू रिजॉल्वर्स या बैकएंड से आप एचटीएमएल जनरेट करके बना लो। जैसे हम लोग का प्रोजेक्ट चल रहा है एससीएम, तो आप एससीएम को यूज़ कर सकते हो। एससीएम के अंदर मैंने पूरा समझा रखा है कैसे हम लोग बैकएंड से एचटीएमएल को यूज़ कर करके हम लोग थाइमलीफ को यूज़ करके कैसे प्रोजेक्ट्स को बनाएंगे। कुछ इंपॉर्टेंट एनोटेशंस जो है वो मस्ट हैं, ये आपको आने ही आने चाहिए, इसमें कोई ऑप्शन नहीं कि इसको छोड़ दें उसको छोड़ दें। जैसे for example controller, rest controller, path variable, request param, request body, controller advice, exception handler, model attributes, ऐसे करके बहुत सारे कुछ एनोटेशंस हैं जो आपको आने चाहिए। कुछ मैंने यहाँ पे लिख दिए, कुछ आप सर्च करोगे तो आपको मिल जाएंगे। इन एनोटेशंस को आप यूज़ करोगे तो आपको समझ में आ जाएंगे, याद करने की कोई ज़रूरत नहीं होती है। मैं अपने हर कोर्स में बताता हूँ कि आपको कोई चीज़ याद करने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि बहुत बार जब आप काम करते हो तो बहुत सारी चीज़ें होती हैं, एक दो चीज़ नहीं कि भाई आप याद कर लोगे आपका काम खत्म, नहीं, बहुत सारी चीज़ें हैं तो सब याद नहीं करना है, आप जैसे जैसे काम करते जाओगे समझ जाओ। कैसे अपने प्रोजेक्ट्स के अंदर रिक्वेस्ट आ रही है, कैसे बहुत बार रिक्वेस्ट फेल हो जाती है, कोई रिक्वेस्ट ऐसी है जो जिसका कोई मैपिंग नहीं मिल रहा है, या फिर कोई ऐसी है जहाँ पे एक्सेप्शन आ जाएगी, तो आप पूरे प्रोजेक्ट के अंदर एक्सेप्शंस को कैसे हैंडल करोगे, it is one of the most important thing जो आपके प्रोजेक्ट को एक कह सकते हो रोबोस्ट बनाता है। तो एक्सेप्शन हैंडलिंग आपको आनी चाहिए। पर्टिकुलर कंट्रोलर के अंदर कैसे एक्सेप्शन हैंडल करते हो, एक प्लेक्स पे कैसे सारे पूरे प्रोजेक्ट के एक्सेप्शंस को कैसे हैंडल करते हो आना चाहिए। फाइल को कैसे हैंडल करते हो, image file, PDF file, audio file, video file कैसे हैंडल करते हो, कैसे अपलोड करते हो। हो सकता है कि जब आप फाइल को अपलोड कर रहे हो तो साइज़ का लिमिटेशन आ रहा है, तो साइज़ को कैसे बढ़ा रहे हो वहाँ पे, साइज़ कैसे चेक करना है अपलोड करते समय कि भैया दस एम बी से ज़्यादा फाइल नहीं अपलोड होनी चाहिए। साथ ही साथ में कैसे आपको रेजोल्यूशन चेक करना है, कोई इमेज अपलोड हो रही है तो आप रेजोल्यूशन कैसे चेक कर सकते हो कि भैया वो उन्नीस सौ बीस बाई एक हज़ार अस्सी की है तो अपलोड कराएंगे, अदरवाइज नहीं अपलोड कराएंगे। कैसे हम फाइल को लोकल अपने स्टोरेज में अपलोड कर सकते हैं सर्वर पे, कैसे हम फाइल को सर्वर, अ, किसी थर्ड पार्टी सर्वर पे जैसे A W S S three पे अपलोड कर सकते हैं, कैसे हम लोग अपलोड कर सकते हैं क्लाउडिनरी पे, या बहुत सारे ऐसे सर्वर्स हैं वहाँ पे हम अपलोड कर सकते हैं।
कैसे अगर कोई रिक्वेस्ट आ रही है, कोई डेटा आ रहा है रिक्वेस्ट के अंदर, तो वो डेटा को अपलोड कर सकते हैं with the help of bean validation कर सकते हैं। कैसे खुद का वैलिडेशन कैसे लिखते हैं, जैसे इमेज को अपलोड करने का वैलिडेशन हमारे पास नहीं होता तो कैसे लिख सकते हैं, पैटर्न कैसे लगा सकते हैं वैलिडेशन के लिए, अगर कोई एरर आ रही तो उसको हम व्यू पे कैसे दिखाएंगे। फाइनली जब आपको ये चीज़ आ जाएगी, एमवीसी के कॉन्सेप्ट्स आ जाएंगे, तो आपको रेस्ट एपीआईज बनाना सीखना चाहिए। REST APIs is basically for the back end only, वहाँ पे फ्रंट एंड का कोई रोल नहीं होता है। फ्रंट एंड का पूरा प्रोजेक्ट अलग होता है। फ्रंट एंड का प्रोजेक्ट जो होता है वो front end developer team handle कर रही होती है। बस जब रिक्वायरमेंट होती है फ्रंट एंड developer टीम को तो वो बैक एंड को कॉल करती है और डेटा निकाल लेती है जेसन के फॉर्मेट में। तो अब आपको रेस्ट एपीआईज बनाना चाहिए कि अगर कोई फ्रंट एंड बंदा मांग रहा है, कोई रिक्वेस्ट कर रहा है एपीआईज को, तो हम कैसे जेसन को भेजेंगे, रिक्वेस्ट को एक्सटेंड लग रहे हैं, जेसन को कैसे भेजेंगे। तो ये एपीआई आनी चाहिए। इंटरसेप्टर्स क्या होते हैं, इंटरसेप्टर्स इंपॉर्टेंट है। फिल्टर्स बेसिकली, फिल्टर्स कैसे लगाते हैं हम लोग Spring Boot या Spring Boot सिक्योरिटी के अंदर, ये सब चीज़ आपको पता होना चाहिए। अब ये सारे कॉन्सेप्ट्स हैं मैंने यहाँ पे लिख रखे हैं, ये मैंने मेन मेन टॉपिक लिख रखा है। जब आप ये काम कर, तो करते हो तो आपको बहुत सारी चीज़ें कॉम्प्लेक्स लगती हैं। उसके लिए आप स्प्रिंग एमवीसी कॉन्सेप्ट्स को कवर अप करने के लिए एससीएम जो मैं बता रहा हूँ वो एससीएम वाला प्रोजेक्ट आप कवर अप कर सकते हो। एससीएम इंपॉर्टेंट है एंड यूट्यूब पे फ्री चल रहा है, उसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप जा करके उसको एक्सेस करोगे तो आपको एससीएम के साथ साथ आपको स्प्रिंग एमवीसी के ऑलमोस्ट कॉन्सेप्ट समझ में आ जाएंगे, ठीक है। तो आप उसको भी जा करके एक्सेस कर सकते हो। नेक्स्ट अगर आगे बढ़ते हैं तो अभी हमने दो तीन मॉड्यूल कवर किए, स्प्रिंग कोर कवर किया, स्प्रिंग डेटा लेयर में दो कवर किए, Spring data JDBC, Spring data JPA और Spring Boot MVC cover up किया। Spring Boot एमवीसी आप Spring Boot से ही करिए। नेक्स्ट अगर आप आगे बढ़ोगे तो आपको सबसे इंपॉर्टेंट एक मॉड्यूल है जो आपके एप्लीकेशन को प्योर सिक्योरिटी प्रोवाइड करता है, वो Spring Boot सिक्योरिटी या स्प्रिंग सिक्योरिटी बोले तो Spring Boot सिक्योरिटी। अब आपको स्प्रिंग सिक्योरिटी भी Spring Boot से ही करना है, तो इसको सीखने की क्या जरूरत है मॉड्यूल को भाई? जब आप कोई एप्लीकेशन बनाते हो तो उसके अंदर सिक्योर एप्लीकेशन होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और ये जो सिक्योरिटी वाला फीचर होता है वो कोई किसी ऑर्गेनाइजेशन का या किसी क्लाइंट का फंक्शनल रिक्वायरमेंट नहीं होता। कोई भी क्लाइंट ये नहीं बोलेगा कि आप स्प्रिंग सिक्योरिटी लगा के दे दीजिए या हमारे ये राउट्स प्राइवेट कर दीजिए। ये आपको समझना है, वो फंक्शनैलिटी इंप्लीमेंट करने के लिए नहीं दी जाएगी आपको कि भैया आप सिक्योरिटी लगा दीजिए, वो आपको समझना और आपको ऑटोमेटिक लगाना है। That this is not actually functional requirement. तो ये हमारे एप्लीकेशन के अंदर होनी होनी चाहिए। अब एक चीज़ आती है कि भाई हम या तो खुद से सिक्योर करें सब चीज़, बट खुद से अगर हम कोड लिखेंगे तो बहुत ज़्यादा मेहनत लगेगी, बहुत ज़्यादा टीम लगेगा, एंड फिर भी प्रॉपर टेस्टिंग के अलावा या प्रॉपर टेस्टिंग के बगैर हम ये भी नहीं श्योर सिक्योरिटी दे सकते कि हमारी, हमारा जो कोड है या लॉजिक है वो फुल्ली सिक्योर है। तो इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए स्प्रिंग सिक्योरिटी ने टीम ने पूरा स्प्रिंग का एक मॉड्यूल बना के दिया है कि अगर आपको सिक्योरिटी चाहिए तो ये मॉड्यूल यूज़ कर लीजिए, इसके अंदर प्री बिल्ड कोड डेवलपर्स ने लिख के दे दिए हैं, हमें सिर्फ यूज़ करना है। और वो developer, वो डेवलपर्स ने जो कोड लिखा है वो पूरा टेस्टेड, वेल टेस्टेड कोड है, वहाँ पे सिक्योरिटी हर चीज़ का ध्यान रखी गई है। अगर हम वो कोड यूज़ करते हैं तो हमें अलग से कोई भी ना टीम चाहिए ना एक्स्ट्रा एफर्ट डालना है अपने एप्लीकेशन को सिक्योर करने के लिए। पहले से लिखा लिखा है कोड है, फ्रेमवर्क है स्प्रिंग सिक्योरिटी या Spring Boot सिक्योरिटी, उसको हम डायरेक्टली यूज़ करेंगे, हमारा एप्लीकेशन सिक्योर हो जाएगा। वेल टेस्टेड कोड को हम लिख रहे होंगे, यूज़ कर रहे होंगे। तो ये फायदा है स्प्रिंग सिक्योरिटी का। शायद ही कोई ऐसा एप्लीकेशन होगा जो ऐसे सिक्योरिटी जैसा मॉड्यूल आपको दे रहा होगा, फ्रेमवर्क होगा। सो, इसीलिए बहुत ज़्यादा यूज़ होता है। तो आपको ये पता होना चाहिए Spring सिक्योरिटी के अंदर ऑथराइजेशन क्या होता है, ऑथेंटिकेशन क्या होता है, कैसे हम ऑथेंटिकेशन करते हैं, कैसे हम ऑथराइजेशन करते हैं। That means कि आपको जब एक बार सिक्योरिटी लगाओगे तो आपको डिफॉल्ट बिहेवियर आना चाहिए, समझ में आना चाहिए कि एक्चुअली Spring सिक्योरिटी कैसे काम करता है, कौन कौन से बेसिक फिल्टर्स हैं जो सिक्योरिटी के लिए यूज़ होते हैं, CORS filters, C S R F filters, basic authentication filter, ऐसे फिल्टर्स आपको समझ में आना चाहिए। Spring सिक्योरिटी का फ्लो समझ में आना चाहिए कि कैसे Spring सिक्योरिटी के लिए जब रिक्वेस्ट आती है तो ऑथेंटिकेशन ऑब्जेक्ट कैसे क्रिएट होता है, देन ऑथेंटिकेशन मैनेजर के पास कैसे भेजा जाता है, मैनेजर्स प्रोवाइडर मैनेजर्स को कैसे ढूंढता है, देन वो यूजर सर्विस को कैसे यूज़ करता है डेटा को लोड करने के लिए। ये सब चीज़ आपको समझ में एक बार फ्लो आना चाहिए। फ्री में भी इसकी वीडियो बना चुके हैं, बट अगर आपको डिटेल में ये सब चीज़ Spring Boot सीखना है, सब चीज़ सीखना है, तो हमारे पास एक कोर्स है master Spring Boot with real time project. उस कोर्स को आप एक्सेस कर सकते हो। एक बार मैं आपको दिखा देता हूँ कोर्स को। एंड एग्जैक्टली आप हमारे प्रीमियम सेक्शन पे आओगे तो आपको यहाँ पे master Spring Boot with real time project का कोर्स दिख जाएगा। यहाँ पे आपको सब चीज़ सिखा रखी है, जो आपको मैं बताया हूँ पूरा वीडियो के अंदर वो सब चीज़ सिखा रखा है। इवन हमने यहाँ पे हर एक चीज़ मॉड्यूल वाइज सिखा रखी है। अगर आप Spring Spring कोर कॉन्सेप्ट्स में आओगे तो आपको Spring के कोर कॉन्सेप्ट सिखा रखे हैं। देन अगर आप Spring डेटा एक्सेस वाले सेक्शंस में सेक्शन में आओगे तो आपको Spring डेटा एक्सेस का सब चीज़ सिखा रखा है, Spring Boot सिखा रखा है, Spring एमवीसी सिखा रखा है, माइस्क्यूएल सिखा रखा है, Spring JDBC, Spring ORM, ORM means Spring data JPA, then projects भी करा रखे हैं। एंड हर एक चीज़ पेजिनेशन से लेकर के जो जो मैं आपको डिस्कस कर रहा हूँ सब चीज़ यहाँ पे सिखा रखा है। कुछ चीज़ें अभी इस प्रोजेक्ट को हम लोग जल्दी ही अपडेट करने वाले हैं, तो उसका भी वीडियो मैं आपको दे दूंगा। जो लेटेस्ट वीडियोज़ हैं उसको भी हम लोग इसके अंदर डाल देंगे। तो हम लोग का ये सपोर्ट रहता है कि भाई हम आपको प्रॉपर सपोर्ट भी दें, साथ ही साथ में कुछ चीज़ें अपडेट्स वगैरह हो तो जल्दी से जल्दी हम अपडेट्स को भी पुश कर सकें। आप इस कोर्स को बाय कर सकते हो। इफ यू वांट डिस्काउंट तो आप L C W D three hundred use कर सकते हो, जैसा मैंने आपको पहले भी वीडियो के अंदर बता दिया। अदरवाइज आप, आप, आपको और कुछ डिस्काउंट चाहिए, आपको कोई प्रॉब्लम है तो आप मुझे मेल कर सकते हो Learn Code With Durgesh at the rate Gmail dot com पर। चलो भाई आगे बढ़ते हैं। और यहाँ पे आपको समझ में आना चाहिए कि फॉर्म बेस्ड ऑथेंटिकेशन या फॉर्म बेस्ड सिक्योरिटी कैसे लगाती है Spring Boot खुद से। अगर हमें बेसिक ऑथेंटिकेशन वाली सिक्योरिटी चाहिए, हम चाहते हैं कि हम अपने एप्लीकेशन से या पोस्टमैन से डेटा भेजना, सिक्योरिटी सिक्योरिटी अचीव करना चाहते हैं, तो कैसे हम बेसिक ऑथेंटिकेशन वाली सिक्योरिटी यूज़ करेंगे, कैसे हम सिक्योरिटी फिल्टर चेन यूज़ करके हम सिक्योरिटी को कस्टमाइज़ करेंगे कि भैया हमें सिर्फ स्लैश अबाउट पे सिक्योरिटी नहीं चाहिए लेकिन स्लैश यूजर्स पे सिक्योरिटी चाहिए, तो हम कैसे हम एच टी टी पी जो राउट्स हैं उनको हम लोग प्रोटेक्ट कर सकते हैं, हम लोग कैसे ऑथेंटिकेशन यूज़ कर सकते हैं, ऑथेंटिकेशन बेसिकली ऑथराइजेशन कैसे यूज़ कर सकते हैं कि भैया स्लैश यूज़र है तो सिर्फ एडमिन उसे एक्सेस कर पाए, तो अथॉरिटीज़, रोल्स, ये सब चीज़ कैसे यूज़ करेंगे, यूज़र्स को कैसे मैनेज करेंगे, हमें इन मेमोरी यूज़र मैनेज करना है, हमें डेटाबेस में यूज़र मैनेज करना है, ये सब चीज़ हमें आना चाहिए प्रॉपर। जेडब्ल्यूटी बेस्ड सिक्योरिटी आपको आनी चाहिए, आपको रेस्ट एपीआई को सिक्योर करना आना चाहिए, ठीक है। देन जब आप आगे बढ़ते हो तो वहाँ पे आपको माइक्रो सर्विसेज को भी सिक्योर करना बताया जाता है, ठीक है। सो Spring सिक्योरिटी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है एंड इसकी रिक्वायरमेंट होती है। कहीं भी आप Spring Boot के इंटरव्यू में जाओगे तो Spring सिक्योरिटी आपसे पूछी जाएगी। नेक्स्ट, नाउ अब अगर आपने इतनी चीज़ें सीख ली तो आपके पास एक और मॉड्यूल आता है जो कि टेस्टिंग से रिलेटेड, जो जिसमें आपको यूनिट टेस्टिंग देखनी होती है, मॉकिटो देखना होता है फॉर मॉकिंग, द ऑब्जेक्ट्स या डमी ऑब्जेक्ट्स के लिए हमें मॉकिटो हम लोग यूज़ करते हैं। यूनिट टेस्टिंग से हम एक एक यूनिट्स हम लोग टेस्ट कर सकते हैं। Then testing different layers of application, ये इंपॉर्टेंट है कि अगर आप कोई वेब एप्लीकेशन बना रहे हो तो उसमें आप डाउ लेयर्स को कैसे टेस्ट करते हो, सर्विस लेयर को कैसे टेस्ट कर सकते हो, कंट्रोल लेयर को कैसे टेस्ट कर सकते हो। तो एक एक लेयर को इंडिविजुअली हर एक यूनिट कैसे आप टेस्ट कर सकते हो, इसको आपको सीखना बहुत ज़्यादा जरूरी है। एंड साथ ही साथ में हमने अपने कोर्स के अंदर ये यूनिट टेस्टिंग भी कवर अप कर रखा है। तो अगर आप कोर्स में देखोगे तो यूनिट टेस्टिंग पूरा, यूनिट टेस्टिंग जे यूनिट का पूरा कोर्स में सब चीज़ डिटेल में अवेलेबल है, वीडियोस, लेक्चर्स। साथ ही साथ में अलग अलग वर्जन्स के साथ कैसे काम करना है ये भी मैंने बता रखा है कि अगर आप पुराना वर्जन यूज़ कर रहे हो, लेटेस्ट वर्जन यूज़ कर रहे हो तो कैसे आप यूज़ करोगे। मॉकिटो भी हम लोगों ने यूज़ कर रखा है। तो टेस्टिंग इंपॉर्टेंट है। इतना काम करने के बाद आपको प्रोजेक्ट्स पे ध्यान देना चाहिए। आप कुछ प्रोजेक्ट्स मैंने यहाँ पे लिख रखे हैं, ऐसे प्रोजेक्ट्स आपको बनाने चाहिए, ठीक है। दोनों तरीके से बना सकते हो आप, पूरा बैकएंड और बैकएंड से भी एचटीएमएल जनरेट करके बना सकते हो, या अगर आपको सिर्फ रेस्ट एपीआई बनाना है तो रेस्ट एपीआई बना सकते हो। दोनों प्रोजेक्ट्स अवेलेबल हैं, वैलिड है, मतलब कोई दिक्कत वाली बात नहीं। जैसे for example e commerce application बना सकते हो, सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म बना सकते हो, ऑनलाइन लर्निंग प्लेटफॉर्म बना सकते हो, banking application, health care application, e billing, ऐसे एप्लीकेशन बना सकते हो। ऐसे मैं बहुत सारे प्रोजेक्ट्स का नाम बता सकता हूँ, बट मैं तो रिकमेंड करूँगा कि इनमें से एक ही बनाओ, कंप्लीट बनाओ, सारे फीचर्स होने चाहिए, कुछ अपने हिसाब से फीचर सेट करो। जैसे फॉर एग्जांपल अगर आपने ई कॉमर्स चूज़ किया तो ई कॉमर्स के ऑलमोस्ट सारे फीचर्स होने चाहिए। प्रोडक्ट बाय करने से लेकर के एडमिन प्रोडक्ट ऐड करने तक, ऑर्डर तक, पेमेंट तक, सब चीज़ आपके पास होनी चाहिए। तो एक ही प्रोजेक्ट बनाओ बट तगड़ा प्रोजेक्ट बनाओ, सारी लर्निंग उसी से हो जाएगी। अलग अलग तरीके के प्रोजेक्ट जब तक रिक्वायरमेंट नहीं आते तब तक बनाने के कोई मतलब कोई ज़रूरत ही नहीं है, आपको सिर्फ एक ही प्रोजेक्ट बनाना है। तो हम लोगों ने अपनी Spring Boot course के अंदर, जो मैंने अभी कोर्स बताया, नीचे आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, उसके अंदर एक ई कॉमर्स का प्रोजेक्ट कंप्लीट कवर अप कर रखा है। इसकी एपीआई हम लोगों ने बना कर रखी है and module wise, user module अलग, products module, category modules, security module, सब अलग अलग बना के उसके अंदर कवर अप कर रखा है। तो अगर आप वो चेकआउट करोगे कोर्स को तो आपको उसके अंदर ई कॉमर्स एप्लीकेशन पूरा मिल जाएगा। अगर आपको इन कोर्स या इन प्रोजेक्ट्स के अंदर क्या क्या फीचर होने चाहिए बताओगे तो मैं उसका एक अलग वीडियो बना दूंगा कि मैं पाँच छः प्रोजेक्ट्स या इन्हीं प्रोजेक्ट्स को उठाऊंगा, उसके अंदर क्या क्या फीचर्स आप इंप्लीमेंट करो, वो चीज़ पूरा लिस्ट वाइज मैं आपको समझाऊंगा, जिससे आपको थोड़ा समझ में आएगा कि भाई हमें क्या क्या बनाना चाहिए। अगर आपको हो गए तो हम कोर्स भी लाएंगे जिसके अंदर ये प्रोजेक्ट्स आपको बनाएंगे। आपको पता है जैसे हम लोग का यूट्यूब चैनल जो है वो प्रोजेक्ट से रिलेटेड डेडिकेटेड है, तो ज़्यादातर हम लोग जो चीज़ें सीखते हैं वो प्रोजेक्ट्स को यूज़ करके सीखते हैं, जिससे हमें चीज़ें समझ में आए, ठीक है। इतना करने के बाद ऑलमोस्ट सेवेंटी परसेंट आप Spring Boot सीख चुके हो। अगर आप यहाँ तक आ गए हो तो सेवेंटी परसेंट, एट्टी परसेंट आप Spring Boot सीख चुके हो। हंड्रेड परसेंट इसलिए नहीं कह रहा हूँ क्योंकि बहुत सारी चीज़ें होती हैं, तो हंड्रेड परसेंट तो भाई मुझे भी नहीं आता, किसी को भी नहीं आ रहा होगा। तो इतना करने पे आप सेवेंटी फाइव परसेंट चीज़ें सीख चुके हो और आपको बेसिक आ चुका है। अगर आपने इतना कर लिया तो आप किसी भी इंटरव्यू को क्लियर आउट कर सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है।
आगे बढ़ते हैं, अब क्या करें आगे, तो आगे आप Spring Boot डिप्लॉयमेंट सीखिए। Spring Boot के एप्लीकेशंस को कैसे हम लोग डिप्लॉय करते हैं क्लाउड पे, तो आप डिप्लॉयमेंट वाला सेक्शन जरूर आप कवर अप करिए। जैसे for example understanding cloud, cloud क्या होता है इसको समझिए। वर्चुअल मशीन्स क्या होती हैं, जैसे ई सी टू इंस्टेंस क्या होता है, अगर हम ए डब्ल्यू एस की बात कर रहे हैं तो ई सी टू इंस्टेंस को कैसे कॉन्फ़िगर करते हैं, ई सी टू इंस्टेंस के अंदर जावा को कैसे कॉन्फ़िगर करते हैं, कैसे हम अपने कोड को अपलोड करते हैं, गिटहब कैसे यूज़ कर सकते हैं कोड को क्लोन करने के लिए, या फिर अगर हम फाइलजिला यूज़ कर रहे हैं तो फाइलजिला से हम कोड को कैसे कनेक्ट करते हैं एस एस एच के थ्रू, या हम फाइलजिला में कैसे हम कनेक्ट करते हैं एफ टी पी, then वहाँ से कोड को पुश करते हैं, एस एस एच को कैसे कनेक्ट करते हैं, वहाँ से हम कमांड्स को कैसे रन करते हैं, आपको समझ में आना चाहिए। कैसे हम इनबाउंड रूल्स को कॉन्फ़िगर करते हैं जिससे हम पोर्ट्स को यूज़ करके बाहर से आउटसाइड से हम यूज़ कर सकें उसको अपने वर्चुअल एनवायरनमेंट सर्वर को, कैसे हम I P address को कॉन्फ़िगर करते हैं, डोमेन एंड डी एन एस को कैसे कॉन्फ़िगर कर सकते हैं जिससे हम डोमेन के थ्रू अपने एप्लीकेशन को यूज़ कर सकते हैं। ये डिप्लॉयमेंट वाला सेक्शन भी हम लोगों ने कवर अप कर रखा है अपने प्रोजेक्ट्स के अंदर, तो अगर वहाँ देखोगे तो डिप्लॉयमेंट हम डायरेक्ट भी सीख रहे होंगे एंड साथ ही साथ में हम डॉकर का यूज़ करके भी डिप्लॉयमेंट सीख रहे होंगे। नेक्स्ट अगर आगे बढ़ें, अब क्या, अब अगर आप एडवांस टॉपिक्स में बढ़ोगे तो आपको माइक्रो सर्विसेज, मतलब अब Spring Boot ऑलमोस्ट खत्म हो चुका है यहाँ तक आपने कर लिया तो, लेकिन एडवांस टॉपिक्स में Spring Boot माइक्रो सर्विसेज में आप माइक्रो सर्विसेज क्या होता है, कैसे हम अपने मोनोलिथिक आर्किटेक्चर एप्लीकेशन जो बना रहे थे उसको हम ब्रेक करके माइक्रो सर्विसेज आर्किटेक्चर में ले जाएंगे। अभी तक हम जो प्रोजेक्ट्स बना रहे थे उसमें सिर्फ एक ही एप्लीकेशन था, वो एप्लीकेशन बल्क में एक ही जगह चल रहा था, उसका कोड बेस एक ही था, उसका डेटा बेस एक ही था। अब माइक्रो सर्विसेज में हम लोग अपने उस जो हमारा प्रोजेक्ट था मोनोलिथिक, मतलब एक ही जो बड़ा सा प्रोजेक्ट था, उसको हम कैसे छोटे छोटे टुकड़ों में ब्रेक कर सकते हैं, उसका कोड बेस चेंज कर सकते हैं, अपने एप्लीकेशन को और भी स्केलेबल बना सकते हैं with the help of micro services. अगर हमने अलग अलग माइक्रो सर्विसेज बना ली तो कैसे हम माइक्रो सर्विसेज का कम्युनिकेशन करेंगे, कैसे हम फॉल्ट टॉलरेंस करेंगे, कैसे हम एपीआई गेटवे यूज करेंगे, डिस्ट्रीब्यूटेड लॉगिंग कैसे करेंगे, Apache Kafka and Rabbit MQ use करके कैसे हम मैसेजिंग वगैरह कर पाएंगे, ये सारे टॉपिक्स आपको सीखने होंगे माइक्रो सर्विसेज के अंदर। सो, आप जा करके इन टॉपिक्स को समझ सकते हो, बट ये एडवांस टॉपिक्स हैं, इसकी भी हमने प्लेलिस्ट बना रखी है। अगर आप यूट्यूब पे जाओगे देखोगे तो वहाँ पे माइक्रो सर्विस की प्लेलिस्ट है, वहाँ भी आपको देखने को मिल जाएगा कैसे हम लोग माइक्रो सर्विसेज बनाते हैं, कम्युनिकेशन वगैरह कैसे करते हैं। इतना अगर आपने कर लिया तो ऑलमोस्ट आप नाइन्टी परसेंट Spring Boot सीख चुके हो। ओके, अगर आपको लाइव हमसे सीखना है तो हम लोग जल्दी ही बैच भी लाने वाले हैं, आप स्टे ट्यून रखिए रहिए। एंड चैनल अभी तक नहीं सब्सक्राइब किया, चैनल पे सब्सक्राइब कर लीजिए क्योंकि हम आपको अपडेट्स यहीं पे देंगे। साथ ही साथ में टेलीग्राम और इंस्टाग्राम अगर आपने नहीं फॉलो किया तो लिंक नीचे आपको मिल जाएंगे, जाकर के फॉलो कर दीजिए। वीडियो कैसे लगी यार जरूर बताइए। ऐसे आपको वीडियोस चाहिए, प्रोजेक्ट से रिलेटेड एक्सप्लेनेशन चाहिए तो आप कमेंट सेक्शन में जरूर करिए। मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियोस के अंदर। एंड ये चीज़ जरूर बताइएगा वीडियो कैसे लगी, अपना नाम और आप कहाँ से हो कमेंट सेक्शन में लिखना मत भूलिएगा। बाय बाय, जय हिंद, जय भारत।